ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है कि नवरात्रि का पावन पर्व स्टार्ट हो रहा है और मेरी तरफ से आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता रानी आप सभी को हमेशा खुश रखें, है ना। इस बार की जो नवरात्रि है, माता रानी नाव पे बैठ के आ रही हैं और जब माता नाव पे बैठ के आती हैं तो हमेशा आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहती है ना। बस आपको अपनी अलमारी में एक दूर्वा रखनी होगी, एक नारियल रखना होगा, पूरे साल आपके घर में धन संपदा बनी रहेगी। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आप सभी को समझाऊंगा कि कैसे करना है, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को कर दीजिए लाइक, आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, ठीक है। देखो हमें कौन सी चीज़ की ज़रूरत होगी, पहले इस चीज़ को बहुत ध्यान से सुनिएगा। स्क्रीन पर आपको नारियल दिख रहा होगा, दिख रहा है नारियल, हम लोग देखते होंगे अपने घर में, लेकिन हमें ये नारियल की ज़रूरत नहीं है। कहोगे भैया ये नहीं तो कौन सा नारियल? देखो जैसे इसमें ये देखो कौन सा है, जैसे इसमें एक आंख बनी हुई है, दो बना हुआ है, तीन बना हुआ है, इसको हम लोग बोलते हैं तीन आक्षु, है ना। बहुत सारे लोग इसको ऐसा बोलते हैं, लेकिन हमें ऐसा नारियल नहीं चाहिए, हमें चाहिए एकाक्षु। कहने का मतलब जिसमें इस तरीके से मात्र एक ही बना हुआ हो। अब कहोगे भैया ऐसा कहाँ मिलेगा, तो ऐसा नारियल बहुत किस्मत को मिलता है, बहुत किस्मत वालों को मिलता है। आप जाएंगे मार्केट में, कोई सा भी एक खरीद लेना, उसको आप निकाल करके देखना, अगर मिल गया तो ठीक है, नहीं बार बार खरीदने की जरूरत नहीं है, ठीक है। एक नारियल लेना। आगे बढ़ें, फिर आपको जाना होगा कहाँ पे, भगवान गणेश के मंदिर में, क्योंकि बुधवार के दिन ही पहला दिन नवरात्रि का पड़ रहा है, तो पहुंच जाना भगवान गणेश के मंदिर में। और साथ ही साथ वहां पर आप लेके जाना एक दूर्वा, ज्यादा नहीं मात्र एक दूर्वा लेके जाना। पहुंचते ही सबसे पहला काम क्या करोगे, भगवान गणेश की पूजन अर्चना जैसे करनी हो करिएगा, ठीक है। उसके बाद जो एक नारियल, एकाक्षु नारियल आप अपने साथ लेके गए हैं, वह आपको भगवान गणेश के पास समर्पित करनी है, और जो एक दूर्वा होगी वो समर्पित करनी है, ठीक है। हाथ जोड़ करके भगवान गणेश से प्रार्थना करना कि भगवान हमारे घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहे, हमेशा हमारे घर में माता लक्ष्मी का वास बना रहे। यह दूर्वा और यह नारियल मैं प्रसाद के तौर पर अपने घर पे लेके जा रहा हूं, जिससे हमारे घर में हमेशा लक्ष्मी जी का वास बना रहे। इस तरीके से कुछ प्रार्थना करना बहुत ही प्यार से, ठीक है। प्रार्थना कर लिया, उसके बाद उनके बाद उन दोनों चीजों को उठाना। अब यहां पर जो मैं बताने जा रहा हूं उस चीज को ध्यान से सुनना, ठीक है। देखो वैसे इस उपाय को बुधवार के दिन ही किया जाता है और किसी भी दिन नहीं करते, और बुधवार के दिन पहले ही दिन नवरात्रि पड़ रही है तो जरूर करिएगा। जो आप अपने साथ एक दूर्वा लेके आए हैं भगवान गणेश को चढ़ाने के बाद, वह दूर्वा आप जब घर के अंदर एंट्री कर रहे हो तो जो आपका दरवाजा होगा ना, उस दरवाजे पर एक बार टच कर देना। नारियल को नीचे मत रखना, आपको बस उस दरवाजे पर उस एक दूर्वा को नीचे रखना और रख करके तुरंत उठा लेना, ठीक है। उठाने के बाद जो आपके पास में एकाक्षु नारियल है और एक दूर्वा, जहां पर भी आप अपने घर में धन संपदा रखते हैं, जेवर गहने रखते हैं, दुकान में जहां पर आप पैसे रखते हैं, वहां पर ले जाकर के अगर आप रख देते हैं, पूरे साल आपके घर में हमेशा माता लक्ष्मी का वास बना रहेगा, ठीक है। एक डाउट यहाँ पर लोगों को होगा, कहोगे भैया हमारे पास एकाक्षु नारियल अगर नहीं मिलता है मान लीजिए, तो हम क्या करें, वो तीन अक्षु वाला ले सकते हैं क्या? जी नहीं, आपको तीनाक्षु नहीं लेना है। अगर एकाक्षु नारियल आपको नहीं मिलता है ना तो परेशान ना हो, मात्र एक दूर्वा ही आप रख देना, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा, ठीक है। तो बहुत ही आसान सा उपाय था, ज़रूर करिएगा। भगवान भगवान गणेश आप सबकी मनोकामनाओं को पूरा ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो कोशिश की अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आया नीचे कमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।